सो है फ्रेंड्स, मैं राहुल स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से ही आपके अपने YouTube channel online life में, जहां मिलता है आपको Online soulution. तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने आधार में जब आपने मोबाइल नंबर लिंक करवा लिया है तो उसको वेरीफाई कैसे कर सकते हैं Online. जी हाँ दोस्तों, अगर आपके आधार में मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लिंक है तो आपको उसको वेरीफाई करना ज़रूरी होता है। तो आज की इस वीडियो में आपको इसके बारे में बताने वाला हूँ कैसे आप अपने आधार में मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को वेरीफाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यू आई डी आई वाली जो साइट होती है आधार की, उस पर आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर माई आधार पर जाना है। माई आधार पर जाने के बाद आधार सर्विस पर आपको जाना है और यहाँ पर आपको सेकंड नंबर पर मिल जाएगा वेरीफाई ईमेल मोबाइल नंबर, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं check your email mobile number in Aadhaar, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपने आधार और ईमेल आईडी को वेरीफाई कर सकते हैं अपने आधार से, ठीक है। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले करना क्या होगा, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर बारह डिजिट का अपना आधार नंबर डालना होता है, जो कि आपके पास आपको डालना है और सही सही डालना है, आधार कार्ड में देखकर डालना है, क्योंकि आप यहाँ पर गलत डालेंगे तो आप अपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को वेरीफाई नहीं कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है जो कि आपके आधार से लिंक है। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा डाल देना है। कैप्चा आप रिफ्रेश भी कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। और अगर आपके आधार से ईमेल आईडी भी लिंक है तो आप यहाँ पर जो ऊपर लिखा हुआ है मोबाइल और उसके नीचे लिखा है ईमेल, वहाँ पर आप ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं। उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। अब आपके आधार से जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी जाएगा छः अंक का, वो आपको यहाँ पर डाल देना होता है। यहाँ पर इंटर ओटीपी यहाँ पर जो लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको अपने मोबाइल पर जो ओटीपी आया है सिक्स डिजिट का, वो आपको यहाँ पर डाल देना है, जो कि आधार की तरफ से आपको भेजा जाता है ओटीपी। वो ओटीपी आप जैसे ही यहाँ पर डाल देंगे, उसके बाद आपको नेक्स्ट प्रोसेस में क्या करना है, प्रोसीड टू वेरीफाई पर क्लिक करना है, ठीक है। बस इतनी सी सिंपल सी स्टेप है। सबसे पहले आपको आधार नंबर डालना है, उसके बाद मोबाइल नंबर डालना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार से जो मोबाइल नंबर लिंक है वहाँ पर एक ओटीपी आता है, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना होता है। जैसे आप यहाँ पर वो ओटीपी डाल देंगे, प्रोसीड टू वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार से जो मोबाइल नंबर लिंक है वो वेरीफाई हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो यहाँ पे देखिए मैं ओटीपी डाल देता हूँ। उसके बाद जो प्रोसीड टू वेरीफाई इस पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखिए the mobile number matches with our record, मतलब आपका वेरीफाई हो चुका हो चुका है सक्सेसफुली। तो इस तरह से आप अपने ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को आधार से वेरीफाई कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।